नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ELECTRICAL SAFETY रिलेटेड जो INTERVIEW में QUESTIONS जो पूछे जाते हैं उसके बारे में। क्योंकि गाइस आज के टाइम में क्या है कि हर कोई INTERVIEW देने जाए, चाहे ELECTRICAL टेक्नीशियन जाए या तो फिर इंजीनियर जाए, तो कुछ बेसिक ELECTRICAL SAFETY रिलेटेड क्वेश्चन एक दो तो पूछे ही जाते हैं, क्योंकि ELECTRICAL SAFETY जो है वो इतनी मैंडेटरी हो गई है। तो चलो बात करते हैं कुछ कॉमन क्वेश्चन जो INTERVIEW में पूछे जाने हैं उसके बारे में। तो गाइस पहला क्वेश्चन अगर कोई आपको ऐसा पूछ ले कि भाई Substation में जो ELECTRICAL SAFETY रिलेटेड जो इक्विपमेंट जो होने ही चाहिए, जो मैंडेटरी इक्विपमेंट जो ELECTRICAL Substation में होने चाहिए वो कौन कौन से, तो गाइस उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, बेसिक पता होना चाहिए किन किन कौन कौन से टाइप के। तो आप ये जो टोटल ट्वेल्व जो बारह टाइप के जो, अ, इक्विपमेंट है उसका नाम दे सकते हो। तो हम चलो यहाँ पे क्विकली देख लेते हैं कि कौन सा इक्विपमेंट क्यों यूज होता है। तो गाइस इंसुलेटेड ग्लव्स, इंसुलेटेड ग्लव्स आपको पता है कि हम जब भी कोई भी ELECTRICAL equipment को आइसोलेशन, आइसोलेशन या तो फिर एनर्जाइज करने जाए उस टाइम पे हमें इंसुलेटेड ग्लव्स पहनना ही है। Plus guys insulated matting, insulated matting guys क्या है कि आपको जहाँ पे काम करना है एमसीसी या तो फिर पीसीसी या तो फिर एचटी पैनल, तो इंसुलेटेड मैटिंग उसके आगे और पीछे की साइड दोनों साइड होनी चाहिए। अगर नहीं और आप कुछ टास्क परफॉर्म करने जाए तो उसके पहले आपको कहीं से भी इंसुलेटेड मैट जो है वो आपको लानी है, वो बिछानी है। उसके बाद उसके ऊपर ही स्टैंड करके आपको जो भी टास्क है वो परफॉर्म करना है। प्लस गाइज थर्ड जो थिंग जो है वो है इंसुलेटेड लेडर, मतलब कि आप Substation में अगर काम कर रहे हो और Substation में ऑलवेज जो लेडर है वो इंसुलेटेड टाइप ही होनी चाहिए, वहाँ पे कोई मेटल लेडर नहीं होनी चाहिए। तो थर्ड थिंग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि ऑलवेज इंसुलेटेड लेडर ही यूज करनी है, मेटालिक लेडर कभी भी Substation के अंदर भी नहीं लानी है। थर्ड चीज जो फोर्थ चीज जो है वो गाइज ये है rescue rod. Guys rescue rod क्या है कि अगर Substation में हम तीन चार लोग काम कर रहे हैं और ना बाई चांस हम ना जाए और बाई चांस भी किसी को ELECTRICAL शॉक लगा और एक आध बंदे को शॉक लगा और आपने देख लिया, तो आपको जाके वहां उसको खींचना नहीं है, क्योंकि अगर वो ELECTRICAL शॉक से गुजर रहा है तो अगर उसको आप टच करोगे तो आपको भी ELECTRICAL शॉक लगेगा। तो उस टाइम पे गाइस क्या करना है कि हर एक ELECTRICAL Substation में ये रेस्क्यू हुक होना चाहिए। इसको आप क्या कर सकते हो कि ये रेस्क्यू हुक का रोड जो है वो पकड़ के आप जो यहाँ के यहाँ पे आगे का जो ये हुक है वो हुक डायरेक्टली जो बंदा ELECTRICAL शॉक एक्सपीरियंस कर रहा है उसकी जो कमर है उस पर लाके उसको खींचोगे तो वो क्या है कि वो डायरेक्टली जो ELECTRICAL सर्किट है उसे डिस्कनेक्ट हो जाएगा और उसकी जान जो है वो बच जाएगी। तो ऑलवेज ये रेस्क्यू हुक है वो जो ELECTRICAL शॉक लगा है उससे उसको सर्किट से अलग करने के लिए हमें यूज करना है, इसके लिए रेस्क्यू हुक रहता है, रेस्क्यू रोड रहता है। फिफ्थ चीज जो गाइज ये है लाइफ सेविंग इक्विपमेंट। तो लाइफ सेविंग इक्विपमेंट गाइज क्या है कि ये बेसिक फर्स्ट एड किट है। प्लस गाइज इसमें क्या है कि जो फायर ब्लैंकेट रहता है कि अगर कोई ELECTRICAL शॉक की वजह से किसी को फायर हुआ या तो फिर कुछ भी मतलब उसकी इंजरी, बर्न इंजरी हुई, तो यहाँ पे फायर ब्लैंकेट जो जेल ब्लैंकेट रहेगा वो डायरेक्टली आपको उसको, अ, फायर ब्लैंकेट तो नहीं बोलेंगे बट जेल ब्लैंकेट बोलेंगे। जो जेल ब्लैंकेट है उसको तुरंत ही, अ, पूरा उसके अंदर कवर कर लेना वो आदमी को, तो क्या है कि उसको अगर बर्न इंजरी भी हुई है तो वो थोड़ा फील बेटर करेगा। और बाद में उसको फर्स्ट एड मतलब कि हम प्रिलिमिनरी जो, अ, फर्स्ट एड है वो दे देंगे, बाद में हम उसको हॉस्पिटलाइज कर देंगे। तो तब तक के लिए जो भी हम कर सकते हैं वो करने के लिए लाइफ सेविंग किट है, जहाँ पे जैसे मैंने ये जो जेल बोला, जेल ब्लैंकेट बोला वो होता है। प्लस गाइस उसको जो अगर वो अनकॉन्शियस हो गया है या तो फिर अनकॉन्शियस हो गया है तो उसको हमें जो एयर सप्लाई करनी है उसके लिए एक जो आर्टिफिशियल एयर पंप होता है वो भी इसके अंदर रहता है। और प्लस गाइस इसके लिए बेसिक जो जो भी मेडिसिन जो है या तो फिर जो भी मरामत पट्टी के लिए जो भी पट्टी करनी है उसके लिए जो भी जेल चाहिए पट्टी चाहिए वो सब मेडिकल इक्विपमेंट सब इसमें रहते हैं। यानी कि ये preliminary just first aid kit type का ही है। फिर गाइस नेक्स्ट जो सिक्स्थ चीज़ जो है वो है earthing and short circuit kit. यानी कि अगर गाइस कोई भी टास्क हम परफॉर्म करने जा रहे हैं तो क्या है कि पहले हमने लाइन को आइसोलेट किया है, तो आइसोलेट किया है उसके बाद गाइस हमें क्या करना है कि पहले तो ये वोल्टेज डिटेक्टर है उसका मैं आपको बता देता हूँ कि वोल्टेज डिटेक्टर जो जिस चीज़ को आपने आइसोलेट किया है तो उसको पहले कंफर्म करना है कि भाई ये सीरियसली और सही में डिस्चार्ज हुआ है नहीं, वो हमें पहले चेक करना है। कभी बिना चेक किए उस पर डायरेक्टली काम करने नहीं चढ़ जाना है। तो वो हम क्या करेंगे कि ये वोल्टेज डिटेक्टर जो रहता है नॉन कॉन्टेक्ट वोल्टेज टाइप रहता है, तो आप दूर से ही उसको ला के उसके पास में ला के देखोगे तो आपको पता चल जाएगी कि ये इंडिकेशन दे देगा कि भाई लाइव है या नहीं है। तो ये जो वोल्टेज डिटेक्टर है उससे हम पता कर पाएंगे कि भाई सर्किट जो है वो लाइव है या नहीं है। जैसे ही आपको पता हो चल जाएगा कि सर्किट लाइव नहीं है तो फिर क्या करना है गाइस आपको कि वो सर्किट को अर्थ कर देना है। तो ये जो शॉर्ट सर्किट किट जो है वो जो केबल जो होता है शॉर्ट सर्किट केबल, उसको गाइस आपको क्या करना है कि उसको तीनों फेज को कनेक्ट करके फिर अर्थ कर देना है ये किट की मदद से। मतलब इसी, इससे क्या होगा गाइस कि अगर बाई चांस कोई एक्सीडेंटली भी लाइन को एनर्जाइज कर दे तो क्या है कि वो तुरंत अर्थ हो जाएगी और ट्रिप हो जाएगी, तो जो आगे जो काम कर रहे हैं उन लोगों की लाइफ को कोई डेंजर नहीं रहेगा। तो I hope आप समझ गए कि earthing and short circuit kit क्या है, प्लस गाइस ये वोल्टेज डिटेक्टर क्यों यूज करते हैं। फिर गाइस ये एट्थ चीज जो है वो है अर्थिंग क्लैंप एंड फिटिंग, उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। बट गाइस पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ऑपरेटिंग रोड क्या है। ये ऑपरेटिंग रोड गाइस क्या है कि ये बेसिकली अर्थिंग रोड है, जहाँ पे आपको कोई भी इक्विपमेंट को डिस्चार्ज करना है उस टाइम पे अर्थिंग रोड यूज करते हैं और अर्थिंग रोड के ही आगे ये अर्थिंग क्लैंप लगता है और अर्थिंग क्लैंप में केबल लग के उसको हम अर्थ के साथ कनेक्ट करते हैं। तो I hope guys आप समझ गए कि earthing rod, earthing clamp, voltage detector और earthing and short circuit kit क्या है। अब गाइस नेक्स्ट जो है वो हम बात करेंगे वार्निंग साइन एंड टेप। मतलब कि वार्निंग साइन इसीलिए लगाने कि भाई कोई अगर नॉन टेक्निकल ELECTRICAL बंदा अगर आ रहा है तो उसको पता चल जाएगा कि भाई यहाँ पे कुछ ELECTRICAL वर्क हो रहा है तो मेरे को इसके अंदर नहीं जाना है, कुछ डेंजर मेरे के लिए हो सकता है, इसीलिए ये वार्निंग साइन रहता है, वार्निंग टेप रहता है। फिर गाइस अगर हम बात करें पार्शियल डिस्चार्ज डिटेक्टर, जिससे हम पार्शियली डिस्चार्ज अगर Substation में कहीं पे पार्शियल डिस्चार्ज का आपको आवाज़ आ रहा है तो आप वो चेक कर सकते हो कि भाई कहाँ से पार्शियल डिस्चार्ज हो रहा है, तो उस एरिया को आपको बैरिकेड करके बाद में उस पर ट्रबल शूटिंग करना है, उसके लिए पार्शियल डिस्चार्ज डिटेक्टर रहता है। और नेक्स्ट जो गाइस है ये है गैस डिटेक्शन इक्विपमेंट। अगर गाइस कुछ आप टॉक्सिक या तो फिर Hazardous area में काम कर रहे हो जहाँ पे टॉक्सिक गैस जो है वो होने की पॉसिबिलिटी है, वहाँ पे ही ये गैस डिटेक्टर होना मैंडेटरी है। अगर गाइस ऐसा एरिया नहीं है जहाँ पे कोई टॉक्सिक गैस आ पाए तो उस एरिया में आपको गैस डिटेक्टर मैंडेटरी नहीं है। तो गाइस इतने इक्विपमेंट जो है वो आप डायरेक्टली कोई भी इंटरव्यूअर को बोल सकते हो कि भाई इसमें से मतलब ग्यारह बारह इक्विपमेंट है, इसमें से कोई भी बोल दोगे तो भी वो काफ़ी इंप्रेस हो जाएगा। चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन के बारे में। सेकंड क्वेश्चन गाइस जो है वो है लोटो। अगर किसी ने आपको पूछ लिया INTERVIEW ने कि भाई लोटो क्या है, लोटो क्यों लगाते हैं हम, तो उसका गाइस आपको आंसर कैसे देना है, चलो मैं बता देता हूँ। तो गाइस लोटो का पहले तो फुल फॉर्म क्या है कि LOCK OUT TAGOUT. अब गाइस इसका मीनिंग क्या हुआ, तो गाइस इंडस्ट्री में क्या रहता है कि इंडस्ट्री में काफ़ी लोग काम करते हैं, काफ़ी एजेंसीज काम करती है। जैसे कि अगर हम बात करें नॉर्मली क्या रहता है गाइस कि फॉर एग्जांपल ELECTRICAL है, मैकेनिकल है, इंस्ट्रूमेंट है, ऑपरेशन है, तो ये चार तो मेन एजेंसी काम कर रही है। और बाद में कुछ कोई भी आप ले लो कि कोई रोटरी भी काम कर रही है। तो अब क्या होगा गाइस कि फॉर एग्जांपल एक इक्विपमेंट पे ये सब एजेंसी एक साथ काम करने गई, और अब क्या होगा कि अगर कोई एक बंदा आपको बोल देगा कि भाई मैकेनिकल वाला ने आके बोल दिया कि भाई मेरा काम खत्म हो गया है, आप चलो एनर्जाइज कर दो, तो आप डायरेक्टली एनर्जाइज कर दोगे तो क्या होगा कि वहाँ पे पीछे चार लोग तो और काम कर रहे हैं और एनर्जाइज कर दिया तो फिर क्या होगा कि भाई एक्सीडेंट हो जाएगा, इंसिडेंट बड़ा हो जाएगा। तो ऐसे इंसिडेंट को अवॉइड करने के लिए, और गाइस जैसे पास्ट में हुआ भी है काफ़ी इंडस्ट्री में, तो ये सब ऐसे जो इंसिडेंट है उसको सॉल्व करने के लिए, मतलब कि एक एकदम जीरो हो जाए उसके लिए ये लोटो सिस्टम बेस्ट है। तो लोटो सिस्टम में गाइस क्या रहेगा कि फॉर एग्जांपल ये जो है ये एक स्विच है, वहाँ से आउटगोइंग जा रहे हैं, वहाँ पे कुछ मोटर है, वहाँ पे सब लोग काम कर रहे हैं, सभी एजेंसी काम कर रही है। तो पहले ELECTRICAL ने आके ELECTRICAL काम कर रही है, तो क्या होगा कि यहाँ पे जो भी एजेंसी काम कर रही है वहाँ पे सबको आके एक एक लॉक लगा देना है। ELECTRICAL ने लगा दिया, इंस्ट्रूमेंट ने लगा दिया, मैकेनिकल ने लगा दिया, फिर ऑपरेशन ने भी लगा, ऑपरेशन ने भी लगा दिया, और यहाँ पे क्या है कि ये रोटरी ने भी लगा दिया, मतलब कि सबने लॉक आके लगा दिया। तो अब क्या है कि जब तक सब लोग का काम खत्म नहीं होगा तब तक ये स्विच जो है वो ऑन कभी नहीं होगी, क्योंकि गाइस यहाँ पे सबकी सबने लॉक लगा दिया और सबने की साथ में ही लेके चले गए। अब गाइस कोई भी एक बंदा अभी क्या है कि अभी फॉर एग्जांपल आप समझिए कि मैकेनिकल वाले ने आके बोला कि भाई मेरा काम खत्म हो गया चलो एनर्जाइज करो, तो आपको क्या करना है कि भाई आपका लॉक खोल दो, तो वो लॉक खोल देगा, तो क्या भाई फिर भी चार लोग काम करे आपको पता चल जाएगा, और चार लोग पड़े हैं तो आपको पता चल जाएगा कि और चार एजेंसी वहाँ पे काम कर रही है। तो हर बारी बारी हर एक लोग हर एजेंसी आके एक अपना लॉक खोलेगी, और बाद में जब हर लॉक खुल जाएगा उसके बाद में आप एनर्जाइज करोगे तो आपको पता चल जाएगा भाई अभी कोई काम नहीं कर रहा है, अब एनर्जाइज कर सकते हैं। तो गाइस ऐसे इसीलिए ये जो इंसिडेंट जो होते हैं इस टाइप के इंसिडेंट उसको अवॉइड करने के लिए लोटो सिस्टम रहता है। और गाइस ये जो मैंने बताया वो आपको सिर्फ ओवरव्यू बताया, इसमें एक्चुअली में एक कैसे प्रोसीजर लोटो प्रोसीजर होता है, अगर आपको पूरा प्रोसीजर के बारे में जानना है लोटो प्रोसीजर के बारे में, तो आप आ, मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोल सकते हो, तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो कि भाई लोटो सिस्टम पे भी लोटो की पूरी प्रोसीजर है उसके बारे में वीडियो बनाइए, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, तो मैं अगर काफ़ी लोग इंटरेस्टेड हो गए तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। तो चलो बात करते हैं नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन के बारे में। तो गाइस थर्ड क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि भाई PPEs कौन से होने चाहिए, personal protective equipment substation में कौन से कौन से होने चाहिए, कौन कौन से आप यूज़ करते हो। तो उसमें गाइस आपको क्या बोलना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको स्टार्ट करना है शूज़ से कि भाई इंसुलेटेड शूज़ ही ऑलवेज Substation में पहनने चाहिए। नेक्स्ट जो है, जो ये जो पूरा सूट जो है उसको आर्क सूट बोलते हैं। तो ये जो आर्क सूट है वो भी as per the rating, as पर the calorie per centimetre square जो है उस हिसाब से पहनना चाहिए। और कितनी कैलोरी कितनी आर्क सूट का रेटिंग है वो अभी हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे। बट जो आर्क सूट भी जो आप पहनते हो वो वोल्टेज रेटिंग के हिसाब से, उसकी कैलोरी के हिसाब से ही पहनना चाहिए। थर्ड जो है वो है ये ग्लव्स, इंसुलेटेड ग्लव्स, और फोर्थ जो है वो है ये फेस वुड। तो इतने PPEs आपको कोई भी अगर ELECTRICAL टास्क परफॉर्म करने जा रहे हो, एनर्जाइजेशन, डी एनर्जाइजेशन, चेंज ओवर, उस टाइम पे इतने personal protective equipment पहनने ही पड़ेंगे और इतने personal protective equipment होते ही ऐसा बोलना है। तो फर्स्ट क्या गाइस कि शूज, फिर सूट, आर्क सूट, फिर हैंड ग्लव्स और फेस शील्ड, इतने, इतनी बेसिक चीज़ है। अब गाइस यहाँ पे दो हेलमेट दिखा है, वो उसके बारे में आगे बात करेंगे। अगर वोल्टेज रेटिंग कम है तो इस टाइप का हेलमेट पहनना है, अगर वोल्टेज रेटिंग ज़्यादा है तो ऐसे फेस वुड पहनना है। तो वो अभी आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे। चलो तो I hope आप समझ गए कि कितने कितने PPEs पहनने हैं। नेक्स्ट जो है वो है ARC FLASH SUIT, कि कौन कितने रेटिंग का आर्क सूट कहाँ पे पहनना है। अगर ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जाए तो आप कैसे आंसर दोगे, तो उसके बारे में पहले मैं आपको बता देता हूँ। पहले का मेनली क्या है कि फोर टाइप के जो आर्क सूट है वो अवेलेबल होते हैं। अब गाइस एक मैं बेसिक आपको बता देता हूँ कि फर्स्ट, अगर आप लेस देन 415 वोल्ट पे काम करने वाले हो तो आपको जो आर्क सूट पहनना है वो 4 कैलोरी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का पहनना है। सेकेंड, अगर आप 415 वोल्ट टू 6.6 केवी पे काम करने वाले हो तो आपको 8 कैलोरी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का आर्क सूट पहनना है। बट गाइज ये जो 6.6 केवी है वो भी, उसमें भी ऐसा है कि अगर आप 6.6 केवी की सिस्टम में काम कर रहे हो बट वो भी सिर्फ कोई भी लाइव पार्ट है वो एक्सेसिबल नहीं है उस जगह, उस जगह पे आप काम करने हो, मतलब कि पूरा पैनल है उसके बाहर के साइड काम करने वाला हो, कुछ कंट्रोल कैबिनेट में काम करने वाला हो, या तो फिर ब्रेकर को सिर्फ रेक आउट कर रहे हो या रेक इन कर रहे हो, उस टाइम पे ही 8 कैलोरी का परमिसिबल है। बट अगर आप कहीं पे उसकी केबल मतलब कि रियर साइड में जाके केबल चेम्बर जो होता है वो ओपन करके उसको डिस्चार्ज करने वाले हो या तो फिर उसमें कुछ काम करने वाले हो, तो आपको सिक्स पॉइंट उस सिक्स पॉइंट सिक्स के वी में जहाँ पे डायरेक्टली लाइव पार्ट जो है वो आपको दिख रहा है, इसी जगह पे आप काम करने वाले हो, तो आपको ऑलवेज 25 कैलोरी का 25 कैलोरी पर सेंटीमीटर का आर्क सूट पहनना है। तो गाइस कंफ्यूजन ना हो उसके लिए मैं आपको बेसिक बता देता हूँ कि लेस देन 415 वोल्ट हो तो 4 कैलोरी बोल दो, 415 वोल्ट हो तो 8 कैलोरी बोल दो, 6.6 केवी हो तो 25 कैलोरी बोल दो। क्यों 8 कैलोरी और 25 कैलोरी का डिफरेंस अगर नहीं याद रखना है तो भी चलेगा, क्योंकि हम अल्टीमेटली क्या करेंगे 6.6 केवी में अगर 25 पहन रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अगर लाइव पार्ट में आप 8 पहन रहे हो तो दिक्कत है, बट आप आंसर ही ऐसे दो कि भाई 25 कैलोरी हम पहनते हैं तो बात खत्म हो गई, और 25 कैलोरी ही पहनो मैं तो ऐसा बोलता हूँ, क्योंकि जितना कैलोरी अगर जितना कैलोरी पर सेंटीमीटर ज़्यादा पहनते हो वो बेसिकली आपकी सेफ्टी ही इंक्रीज कर रहा है। और जो फोर्थ जो है वो है अगर मोर देन 6.6 केवी है, यानी कि 11 केवी या तो फिर 33 केवी, तो गाइज आप 40 कैलोरी पर सेंटीमीटर का आर्क सूट पहन सकते हो। तो ये फोर टाइप के फोर वोल्टेज लेवल के हिसाब से आप इतने इतने टाइप के जो आर्क सूट है वो पहन सकते हो एज पर द स्टैंडर्ड. तो अब गाइस आर्क सूट में भी ये कैटेगरी 1 2 3 4 अगर आप डीप में जानना चाहते हो तो आप ये पढ़ सकते हो और, और भी थोड़ा नॉलेज आपका गेन कर सकते हो, बट बेसिक चीज़ मैंने आपको बता दी कि कितने वोल्टेज पे कौन से आर्क सूट पहनने हो। अब चलो नेक्स्ट बात करते हैं हमारा फोर्थ क्वेश्चन के बारे में कि Hazardous area Classification क्या होता है। ऐसा भी आपको क्वेश्चन पूछ लगे और उसमें भी आप ऑयल रिफाइनरी में जा रहे हो या तो फिर उसमें से कोई दूसरी कंपनी में जा रहे हो तो ये क्वेश्चन आता ही है। तो कि भाई Hazardous area Classification क्या है, या तो फिर zone 0, zone 1, zone 2 क्या है, या तो फिर Hazardous area Classification का ELECTRICAL के साथ क्या रिलेशन है, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको कैसे आंसर देना है और उसका बेसिक नॉलेज क्या है वो उस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो, या तो फिर यहाँ पे आई बटन पे जाके आप डायरेक्टली वो वीडियो पे जाके वो वीडियो भी देख सकते हो और आपको Hazardous area Classification का जो ओवरव्यू है वो आपको पता चल जाएगा। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हम आपके लिए लाते रहेंगे। प्लस गाइज अगर कोई भी ELECTRICAL safety रिलेटेड और भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। मैं काफ़ी सारे अगर 3-4 क्वेश्चन और हो जाएंगे तो उसको क्लब कर मैं दूसरा पार्ट भी अपलोड करूँगा। तो I hope guys ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।